जय हिंद, welcome to augastu learning. और आज हम लोग Current Affairs टुडे की एक नई श्रृंखला के साथ यहाँ पे उपस्थित हुए हैं, जिसका नाम है दूसरा भारत-नॉर्डिक शिखर सम्मेलन। आपको बता दें कि उत्तरी यूरोप के पांच ऐसे देश जिनमें विशेष रूप से भारत और नॉर्डिक देशों का सहयोग रहा है, आज़ादी के पहले से लेकर के जो भी सुरक्षात्मक बातें होती रही हैं उनको लेकर के अगर वर्तमान परिप्रेक्ष्य की बात की जाए तो 2022 का ये दूसरा भारत-नॉर्डिक शिखर सम्मेलन है। उत्तरी यूरोप के कौन से ऐसे देश हैं जिनको हम यहाँ पे जानते हैं, तो नॉर्डिक देश जो है वो उसमें स्वीडन आता है, फिनलैंड आता है, डेनमार्क आता है, नॉर्वे और आइसलैंड आते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि यूरोप की सबसे उन्नत अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। पहला भारत और नॉर्डिक जो शिखर सम्मेलन हुआ था वो अप्रैल 2018 में हुआ था। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए दूसरा भारत-नॉर्डिक शिखर सम्मेलन की अगर बात की जाती है तो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने दूसरे भारत-नॉर्डिक शिखर सम्मेलन में डेनमार्क की प्रधानमंत्री सुश्री मेटे फ्रेडरिकसेन, आइसलैंड के प्रधानमंत्री सुश्री कैटरीन जैक्सबास्टर, नॉर्वे की प्रधानमंत्री श्री जोनास गहर स्टोर, स्वीडन की प्रधानमंत्री सुश्री मैग्डालेना एंडरसन और फिनलैंड की प्रधानमंत्री सुश्री सना मारिन के साथ भाग लिया है। और ये दूसरा हमारा शिखर सम्मेलन है। इसके पहले का जो शिखर सम्मेलन है वो अप्रैल 2018 में आयोजित हुआ था। इस शिखर सम्मेलन ने 2018 में स्टॉकहोम में आयोजित पहले भारत-नॉर्डिक शिखर सम्मेलन के बाद से भारत-नॉर्डिक संबंधों में हुई प्रगति की समीक्षा करने का अवसर प्रदान किया। महामारी के बाद आर्थिक सुधार, रिकवरी, जलवायु परिवर्तन, सतत विकास, नवाचार, डिजिटलीकरण और हरित एवं स्वच्छ विकास आदि क्षेत्रों में बहुपक्षीय सहयोग पर चर्चा की गई है। तो ये जो सहयोग चल रहा है, इसके पहले भी इसके ऊपर विचार किया गया था, लेकिन दो साल के अंतराल में बीच में कोरोना का टाइम आया था, जिसको लेकर के ऐसी गतिविधियां बन रही थी कि इन सम्मेलन को एक विजुअल के माध्यम से किया जाए। लेकिन अभी जो हाल फिलहाल में ये जो सम्मेलन हुआ है इसमें इन सब बातों पर चर्चा हुई है। अस्थायी महासागर प्रबंधन पर विशेष ध्यान देते हुए समुद्री क्षेत्र में सहयोग पर भी चर्चा हुई है। प्रधानमंत्री ने नॉर्डिक कंपनियों को विशेष रूप से भारत की सागरमाला परियोजना समेत जल से जुड़ी ब्लू इकोनॉमी अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में निवेश करने के लिए आमंत्रित किया है। तो इसमें जो भारत में जो सागरमाला परियोजना चल रही है, सागर जोड़ो एक तरह का अभियान है।
एक सागर से दूसरे सागर में। इसी तरह से हमारे देश में पर्वतमाला परियोजना आई थी, तो ये भी योजना चल रही है। तो सागरमाला योजना का संबंध विशेष रूप से देश के सागरों को लेकर के है। आर्कटिक क्षेत्र में नॉर्डिक क्षेत्र के साथ भारत की साझेदारी पर चर्चा हुई है और प्रधानमंत्री ने भारत की आर्कटिक नीति और आर्कटिक क्षेत्र में भारत नॉर्डिक सहयोग के विस्तार के लिए एक अच्छी रूपरेखा भी प्रस्तुत करती है। तो ये जो आर्कटिक नीति है ये भारत के संदर्भ में एक विशेष योगदान के रूप में देखा जा रहा है। प्रधानमंत्री ने नॉर्डिक देशों की Sovereign Wealth फंड को भारत में निवेश के लिए आमंत्रित भी किया है। क्षेत्रीय और वैश्विक घटनाक्रम पर भी अगर चर्चा करते हैं तो शिखर सम्मेलन के बाद एक संयुक्त वक्तव्य को अंगीकार भी किया गया है। तो आपको बता दें, इसके पहले का जो शिखर सम्मेलन हुआ था वो अप्रैल 2018 में हुआ था। तभी से लेकर के इसमें ये गतिविधियां बनती रही हैं और समय-समय पर उत्तरी यूरोप के जो पांच नॉर्डिक देश हैं जो बहुत ही उन्नत अर्थव्यवस्थाओं में से एक माने जाते हैं, उनके साथ भारत के संबंध अब मजबूती के कगार पर हैं। और इसको लेकर के कला, संस्कृति या साइंस और टेक्नोलॉजी की जो बातें हो रही हैं, साथ-साथ नवाचार की बातें हो रही हैं और आने वाले समय में सैन्य अभियान को लेकर के भी जो सागरमाला परियोजना को चलाया जा रहा है, इन गतिविधियों में भी भाग लिया जाएगा। तो आज Current Affairs टुडे की श्रृंखला में यहीं तक। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में नए तथ्य और नए विश्लेषणों के साथ। तब तक के लिए augastu learning की तरफ से जय हिंद, जय भारत।